नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, काफ़ी लंबे समय से हम सही ढंग से जो है आपको वीडियो उपलब्ध नहीं करवा रहे थे, तो उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। हालांकि अपडेट हम दे रहे थे, लेकिन एक सही ढंग से, सही वे से हम आपको जानकारी उपलब्ध नहीं करवा पा रहे थे, मतलब कि वीडियो नहीं दे पा रहे थे, ठीक है। थोड़ा सा लेट सेट आपको जानकारी दे रहे थे, तो उसके लिए एक्सट्रीमली सॉरी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आपके पास आधार कार्ड है, और ये तो पूछने वाली बात नहीं है, आज के डेट में जो है सभी के पास आधार कार्ड है, और आधार कार्ड जो है एक मैंडेटरी डॉक्यूमेंट भी है, क्योंकि आप कहीं भी जाइएगा तो कहीं ना कहीं आपको आधार कार्ड देनी पड़ेगी, तभी आपका कोई भी काम हो पाएगा। तो यू I D I के द्वारा जो है आधार कार्ड जारी किया गया है, तो उसके द्वारा जो है समय समय पे अपडेट आ रहा है और आपको जो है नोटिफाई किया जा रहा है कि अगर आपके पास भी आधार कार्ड है तो उसमें जो है दो डॉक्यूमेंट आपको अपडेट करना ज़रूरी है, जो कि चार्जेबल है, लेकिन अभी इसको फ्री ऑफ कॉस्ट रखा गया है, चूँकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पे अपना आधार कार्ड में जो डॉक्यूमेंट है वो अपडेट कर पाएँ। तो अभी आप में से काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हैं कि हमें आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट अपडेट करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, करने से क्या फ़ायदा होगा, नहीं करते हैं तो क्या नुकसान होगा। सभी जानकारी इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं और कैसे करना है उसकी रिगार्डिंग भी हम जानकारी देंगे। और इसका जो लास्ट डेट है चौदह जून तक रखे गए हैं, मतलब कि उससे पहले अगर आप करते हैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट में हो जाएगा, बाद में हो सकता है कि बंद कर दिया जाए और नहीं तो चार्जेबल कर दिया जाए, तो ये भी रिस्क है। तो आज की इस वीडियो में इसकी रिगार्डिंग जो है हम संपूर्ण जानकारी आपको उपलब्ध करवाएंगे कि आपको करनी चाहिए, नहीं करनी चाहिए, करने से क्या फ़ायदे हैं और ना करने से क्या नुकसान है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। देखिए, हम आपको बता दें कि आधार कार्ड बहुत ही मजबूत डॉक्यूमेंट है और इसको जितना मजबूत बना कर रखिएगा वो आपके लिए फ़ायदा होगा। तो इसलिए आधार कार्ड में दो डॉक्यूमेंट आपको अपडेट करने से आपका आधार कार्ड और भी मजबूत हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा, जिसका भविष्य में आप इस्तेमाल करने में किसी प्रकार की समस्या का सामना आप नहीं करना, आपको नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। तो इसलिए मेरा मानना ये है कि आपको जो है आधार कार्ड में दो डॉक्यूमेंट अपलोड करनी चाहिए, अपडेट करनी चाहिए आधार कार्ड को और मजबूत बनाने के लिए। और फ़ायदे क्या होंगे, फ़ायदे के रिगार्डिंग हम जानकारी आपको दे देते हैं कि इसमें फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, क्योंकि आपका आधार कार्ड मजबूत हो जाएगा, उसको फ्यूचर में इस्तेमाल कर पाएंगे, किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। और आधार कार्ड को लगेगा कि हाँ एक जेन्युइन पर्सन है जो कि अपना आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट अपडेट किया हुआ है, मतलब जो भी आप डॉक्यूमेंट लगाएंगे वो उसी नाम से होनी चाहिए। आपके आधार कार्ड में जो नाम है, डेट ऑफ बर्थ है, वही चीज़ वो डॉक्यूमेंट पे होनी चाहिए, जैसे कि एड्रेस प्रूफ हो गया या फिर आपका एज प्रूफ हो गया, ठीक है, समझ में आ गया। तो मेरा मानना ये है कि आपको अपलोड करनी चाहिए, अपडेट करनी चाहिए। अगर आपने पूर्व में कर लिया हुआ है तो आपको दोबारा करने की आवश्यकता नहीं है, एक ही बार आपको करनी है, लेकिन करनी चाहिए। ना करने से नुकसान क्या होंगे समझ लीजिए। अगर आप नहीं करते हैं तो आपका आधार कार्ड मजबूत नहीं होगा और फ्यूचर में उसका इस्तेमाल भी आप नहीं कर पाएंगे, ठीक है। बाद में कभी ना कभी आपको करना ही पड़ेगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जिस तरह से पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक किए जा रहे थे, काफ़ी सारे लोगों ने इग्नोर किया, नहीं किया, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट में किए जा रहे थे, आसान प्रोसेस था, आप अपने पैन कार्ड आधार कार्ड को देकर ईजिली लिंक कर लेते थे, जो कि ऑनलाइन प्रोसेस था। लेकिन बाद में हुआ क्या, काफ़ी सारे लोगों ने इग्नोर किया, नहीं किया, बाद में चार्जेबल हो गया और वो भी हज़ार रुपये चार्ज देकर जो है लोगों को करवानी पड़ी और काफ़ी समस्या का भी सामना करना पड़ा। तो इस तरह से मेरा मानना यह है कि नहीं करवाते हैं तो फ्यूचर में आपको नुकसान होगा, हो सकता है कि चार्जेबल हो जाए, हो सकता है कि बंद कर दी जाए और चार्ज इतना रख दी जाए जिसमें आपको पे करके ही करना पड़े, तो कहीं ना कहीं एक बड़ी रिस्क है, तो इसलिए आपको करनी चाहिए। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आप कैसे कर सकते हैं। तो करने का आसान प्रोसेस है, अगर आपकी आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है तो आपको माई आधार के पोर्टल पे जाना है और वहाँ पे लॉगिन करके डॉक्यूमेंट, दो डॉक्यूमेंट, एक आपका एड्रेस प्रूफ और एक आपका एज प्रूफ, दो डॉक्यूमेंट आपको अपडेट कर देने हैं। अपडेट कैसे करना है उसके लिए हमने रिसेंटली में वीडियो आपको बनाया था, यहाँ पे आप देख सकते हैं, इसका लिंक यहाँ पे लगा देंगे। बहुत ही आसान प्रोसीजर है जिसके माध्यम से आप इसको अपडेट कर सकते हैं, ठीक है। तो मेरा मानना यह है कि अपडेट कर दीजिएगा, अभी आपके पास समय है, फ्री ऑफ कॉस्ट में हो रहा है, कोई भी आपको चार्ज नहीं देना है, तो कहीं ना कहीं आपको कर लेनी चाहिए। और आज के डेट में सभी के पास डॉक्यूमेंट है, डॉक्यूमेंट का लिस्ट आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि एज प्रूफ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, एड्रेस प्रूफ में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट दे सकते हैं, तो उसको आप चेकआउट जरूर कर लेना। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और आपके मन में कोई भी सवाल है इस वीडियो से रिलेटेड तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you very much.